नमस्कार मैं बलजीर ढाका करणड़ फेर्स के इस इंपोर्टन शो में आप सभी का स्वागत करता हूं और आज है तारीक 6 जैनुवरी 2019 तो यह चलते हैं आज के इंपोर्टन कुश्चन पर सबसे पहले देखते हैं प्रिविएस क्यूज जो दो क्यूज दी दो कुश्चन प अकोर्ड मोस विच इन न्यूज रसाइन विच ओधा फॉलिंग यर हाल ही में जो असाम कोर्ड है वो समाचारों में रही है वो कि साल उसमें सिग्नेटर हुए थे तो इसका राइट आंसर है 1985 अबाउट हाव मैनी अधार कार्ड्स हैव बिन इस्जू तो पीपल्टी नॉम के लिए के लगाया है चन्सक्राइं चलाई ख़ए है तो कितनी योजनाएं है इसका राइट आंसर है इसका राइट आंसर है 11 इलेवन योजनाएं है वो चलाई जा रही है हर्याना सरस्वती हेरीटेज डिवलप्पेंट बोर्ड है उन्होंने ये अप्रूर किया है और इसके साथ ही जो सोम सरस्वती बैरेज है सरस्वती डिजर्वियर है आदी बदरी डेम है जो कि सोम रिवर है और यह सोम रिवर है ट्रिबूटरी है यह नहीं जो कि सिवालिक की पहाड़ियों से ओरिजनेट होती है उसे अलग से इंफ्रमेशन अगर देखे हैं हर्याना से लेटेड आप पताई होगा आपको यह हर्याना है के चंडिकड़ है चीफ मिनिस्टर मनोरलाल खटर है और स तो कुंक्त 원 है तो इसका राइट इंसर आसीव सईदगोसा असीव सईदगोसा है वह पाकिस्तान Crit Fangya nila Ai. इस इससे पहले पहले मुक्य नएद इस अगे इस सकीन और आसिव सहीद कोसा है पहले Senior Justice Supreme Court के वहां की जो Supreme Court है पाकिस्तान की उसके और ये उनकी फोटो है थोड़ा याद करने के लिए अगले क्वेशन पे चलते है Recently a bill is proposed for deletion of which tribe from the अरुनाचला परदे स्टेट ST list, still tribe list है उससे आदी tribe को किस tribe को delete कर दिया गया है क्योंकि वो जो tribe delete की है वो आदी tribe है कोई उसके साथ वो same a किसम से tribe है same tribe है तो कौन सी tribe को delete किया गया है ST list से अरुनाचला परदेश की तो इसका right answer है अबोल tribe अबोल tribe है वो आदी tribe a की बात है इसलिए उसको delete कर दिया गया है इसके अलावा इसके अलावा एक खांपती tribe है खांपती ये word है ये tribe कोई है नहीं in fact type खांपती है वो tribe का नाम है तो वो भी replace की गई है type खांपती है उसका नाम आया है खांपती की जगए पे तो ये कुछ एक modification है जो की बिल में हुई है union cabinet ने अप्रू कर दिया है इसको और ये modified schedule tribe अरणातल परदेश से लेखिड ये बिल है अब कुछ important information अरणातल परदेश से लेखिड इस ये 20 February 1987 में 20 February 1987 में इसका उद्य हुआ था ये बना था capital है इसकी इटानगर यहां के governor है ब्रिगेडिया डॉक्टर बीडी शर्मा और चीफ मिनिस्टर है पेमा खांडू यहां पे राजे सभागी एक seat है लोग सभागी दो सीट है density बहुत कमरना अरणातल परदेश की 17 पर किलोमेटर स्केर ये इसकी density है official language यहां के English है ये कुछ information थी जो आप है याद रख सकते हैं अगला question देखते हैं अगला question है अगर कोई लोग सभा की कारवाई में बाधा डालता है या हंगामा create करता है सदन की कारवाई ठीक से नहीं चलने देता तो उसको suspend किया जा सकता है पांस दिन के लिए या जब तक की remaining period है लोग सभा का उस समय के लिए जो सब से कम होगा उसके लिए इसको निलम्बित किया जाता है तो फिलहाल क्या है कि यह TDP और AIADM के जो member है उनको कुछ समय के लिए लोग सभा की कारवाई से निलम्बित किया गया है तो आंसर क्या था इसका 20 का ना आंसर होगा यह आपको याद रखना important है 374A इसके तैद speaker कारवाई कर सकती है अगला question देखते है The Citizenship Amendment Bill 2016 Amends which act by allowing illegal immigrants eligible for Indian citizenship नागरिक्ता संसोधन विदेग 2016 अवेद अपरवाशियों को भारतिया नागरिक्ता के लिए पात्तर होनी का नूतित देखर कौन से एक्ट में संसोधन कर रहा है जैसा आप जानते होंगे कल की presentation में भी आया था कि citizen amendment bill हो जो citizenship act है उसमें changes किया जा रहे है इसके लिए एक bill लाया जा रहा है और वो bill क्यों लाया जा रहा है ताकि उस minority को जो हमारे procedures कौन कौन से procedures अफगानिस्तान, बंगलादेश, पाकिस्तान में वो फिर Indian citizenship के लिए eligible हो जाएंगे, इसलिए इसमें संसोधन किया गया है और वो कौन से minority है, गैर Muslim minority होगी है ठीक है तो उसमें कौन से संसोधन किया जा रहा है, इसका right answer होगा A इसका right answer है A तो इसका right answer है भारतमाला परजेक्ट से रेशिड वो है NHAI National Highway Authority of India ये हाल फिलाल में 10,000 क्रोड रुपे 10,000 क्रोड रुपे के भारतमाला taxable bonds इस साल इस financial year में issue करेंगे जिसकी वज़े से जो different type के project चल रहे हैं क्योंकि ये बहुत बड़ा project है 34,800 किलोमेटर में रोड बनाने हैं तो वो economic corridor को connect करना हो या inter corridor और feeder route है या border वाले जो road होते हैं उससे लिए फुल मिलाकर ये बहुत बड़ा project है 34,800 किलोमेटर का project है और उस पर पांस लाग 35,000 कोड का investment होगा ठीक है तो ये इसके बारे में जानका रही थी तो राइट अंसर था NHAI अगला question रिसेंटली पास्ट NCTE amendment bill in parliament related to which of the following NCTE amendment bill हुआ उस bill में तो आपको ये बताना है कि उसका संबंद किस्से है उसका संबंद किस्से है तो इसका right answer है B.N.C.T.E. National Council for Teacher Education National Council of Teacher Education इससे 23 यूनिस्टीज 23 यूनिस्टीज से वो सेंटर की हो या स्टेट की दोनों यूनिस्टीज टोटल कुल्मनाकर 23 यूनिस्टी थी उनके courses इससे NCTE से अपरूड नहीं थे इसलिए इस bill में संसोधन करना पड़ा जिससे कि वो चातर लगवच 17,000 चातर है वो लावंबित होगे इससे अगले question पर चलते है recently 20-day long makra vilakoo festival has been started in विट्स्टेट हाली में 21 दिवसिय मकर wilakoo विट्सव है वो किस राजय में शुरू हुआ है इसका राइट आंसर है केर्ला में शुरू हुआ योग सो इन्फेक्ट लोड अयपका की हिल स्राइन है केरला में वो 21 दिन के लिए खोल दी जाती है फैस्टियों सीजन में जो कि इस बात का मार्किंग है या कंक्लूजन है कि एन्वल पिलिग्रम सेशन है उसका एंड हो रहा है और मकर विलकू है वो एक एन्वल फैस्टिवल है मकर सक्रांती को केरला में यह यूद किया जाता है सबरी वाला सहराइन में फैस्टिवल है वो हजारों की तदाद में लोग इकठे हो पर यह मनाते हैं जैसे आप देख रहे होंगे इस पिक्चर के माद्दम से अगर के बारे में कुछ और जाने करी लेते हैं वहां की सब्सक्राइब है गवर्नारा पी सदाश्विवम लेश लेशर यूनिकेमरल है 141 सीट है वहां पर MLA है इतने 14 डिस्टिक है और चीपनिस्टर वहां के पी वीजियन है लोग सभा की 20 सीटे हैं और राजी सभा की 9 सीटे हैं अगला कोश्चन है विच स्टेट टोप दा आसर है वह ए आंधरा प्रदिस अंतरा परदेश है इसका रइट आंशर है जिस आप 21 स्टेटेट्स ने काasına था कि इस चतेट्स में रेंकिंग में पाड़이지न किया था और उसमें से अंधरा पर्देश है उसको reinforced complet by ये पिछले साल 2016 में भी हुआ था यह पिछले साल भी हुआ था पहले इसकी पांस भी रेंग थी लेकिन इस बार इसकी पहली रेंग आई है तीन मुद्दों पे तीन फेक्टर्स पे यह डिसिजन होता है पेरामेटर होते हैं क्या क्या होते हैं इन तीन पेरामेटर पे आंद्रापर्देश ने बहुत अच्छा स्कोर किया है सिंगापर यूश्टी है इसने यह रेंग दी है आगे देखते हैं और और जानकर एक हम बात करें आंद्रापर्देश से लेखिड आंद्रापर्देश एक नॉंबर 1956 को बना सा यह आंद्रापर है वह अमरावती है वह बनने जारी है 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 वह डीजूरी अग्जिस्टिंग कैपिटल है थर्टीन डिस्टिक है उसमें है अंद्रापर्देश में गवर्नर है एसल नर्सिंबन और चीप निश्टर एंच संद्रबाब नाइडू लेजिसलेशर बाई केमरेल है मतलब यहां से होती है दस्वां क्वेशन है हाली में अंटारिक्ट्या माउंट विल्सिंद के सिर्वोत सीकर पर चड़ने वाली पहली अपंग महिला कौन बन गई तो आपको आंसर देना है कौन बन गई दो हजार तेरा में उन्होंने माउंट एवरेस्ट पर शड़ाई की थी और उन् सरपर्देश से बिलोंग करती है और जब वो धका जिया गया तो उसमें इनकी टांक अट गए थी नैशनल वॉलीवल प्लेयर भी रह चुकी है और उसके बाद क्या हुआ कि उन्होंने कसम खाई आगे बढ़ने की और माउंट एवरेस्ट पे 2013 में भी चड़ाई की उन्हों पिलाल में उन्होंने माउंट विंसन पे सबलता पाई है आपको बताना है उनका नाम तो इसका राइट आंसर क्या है अर्नुमा सिना ये उपलवदी है ये सभी के लिए एंस्पिरेशन का सोर्स भी है ये आप इसे प्रणा ले सकते हैं और ये पजम सिरी आवाइडी है आपका पूरा रिवीज़न हो जाएए गा पेरियां सरस्वती रिवर तो हार कि लामी चर्चा में इसलिए है ये हरियाना सरस्वती hairitates development boat है ग्यारा project में hesitate हो रोंस की है सरस्वती को बैटर बनाने के लिए रुदारन के लिए बुनर जिवन करने के लिए और अद्री जैसे की सरसुदी रिजर्विया है, सरसुदी बेरेज है और सोम रिवर पे बांध बैनाया जा रहा है, सोम रिवर है, वह है यमना की ट्रिब्यूटरी, चीफ जसी सोब पाकिस्तान का जिकर आया था, जो की सियद खोसा है, अनाचला पर्देश का भी जिकर आया था, और अनाचला पर्देश का जिकर आया था, कि वहां की ट्राइब है, अबोर और अधी, वो दोनों एक है, इसलिए उसका नाम है, वहां से डिलीट किया जा रहा है, तो इसलिए उसका जिकर भी आया था, स्पीकर सुमित्रा महाजन का जिकर आया था, कि उन्होंने 374A, पार् पर्देश का जिकर आया था, और उसका चिटिजिंशिप एक्ट दोजार 1955 के साथ समझे है, क्योंकि इसमें संसोधन किया गया है, और माइनर्टी कम्यूनिटी है, माइनर्टी कम्यूनिटी है, हमारी जो तीन नवरिंग कंट्री है, कौन कौन से, अफगानिस्तान, बंगला कमेटी है, उसने अपनी रिपोर्ट दे दी है, सबसे बड़ी कमेटी होती है, यह जेपीसी संसोध की, उसने अपनी रिपोर्ट दे दी है, इसके उपर, सिटिजिंशिप एक्ट 1955 में संसोधन से, अमेंडमेंट बिल 2016 पर, भार्तमाला परजेक्ट का जिकर आया था, आपको याद आ गया होगा कि इसके लिए 10,000 कोड है, वो पैसे उगाने की कोशिश कर रहा है, कौन? N-S-A-I, N-C-T-E Amendment Bill, B-E-A-T से लेहिड था, सिंगापूर एशिया कॉंपटिटिटिव इंडेक्स है, वो, आंधरा परदेश को हाइस्ट ट्रेटिंग मिली है, इस अप डूइ तो आपको कमेंट सेक्शन में नीचे लिखने हैं, अगर आपको ये पूरी परजेंटेशन समझ में आ गई है, तो डेफिनेटली इसका आप आंसर देंगे और जरूर आंसर दीजिए, रिसेंटली वो एज बिकम दा फर्स्ट फीमेल एंविटी टू कलिम दा हाइस्ट पीक कमेंट सेक्शन में, आज की परजेंटेशन में इतना ही, थैंक यू वेरी मुच्छ पूर वाचिंग दिस पॉल दबेश्ट